नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल एवरीथिंग विद Archana में। तो आज का ये वीडियो जो है आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ही हेल्पफुल होने वाला है। अगर आप हॉस्पिटल्स वगैरह में कभी भी गए होंगे तो अगर हॉस्पिटल में काम करते हैं तो या फिर किसी भी कंडीशन में अगर हॉस्पिटल से आप जुड़े हैं तो आपको इन बातों के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। हॉस्पिटल्स में कुछ इमरजेंसी कोड्स होते हैं, कुछ कलर कोड्स होते हैं जिसमें नीला, पीला, हरा, लाल, ऑरेंज ये सारे कलर्स होते हैं जिसके बारे में समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये सारे जो है इमरजेंसी codes हैं। तो इस वीडियो में मेनली हम लोग डिस्कशन करेंगे उन सभी कलर कोड्स, उन सभी इमरजेंसी codes के बारे में, तो उनका मतलब क्या होता है, उसे किस तरह से हम लोग जो है एक्शन में लाते हैं, किस तरह से स्टार्ट करते हैं, किस तरह से उसे रोकते हैं, टर्मिनेट करते हैं, एक्टिवेट कैसे करते हैं, इन सभी बातों को हम लोग जो है एकदम आसानी से समझेंगे। तो वीडियो में शुरू से अंत तक जुड़े रहिए, तभी आप पूरे टॉपिक को समझ पाइएगा। ये एग्जामिनेशन के व्यू से भी देखें तो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, मेडिकल के एग्जाम्स में इस टॉपिक से क्वेश्चन आया करते हैं। तो चलिए अब हम लोग अब बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं कि इमरजेंसी codes होते क्या हैं। तो ये जो इमरजेंसी codes होते हैं वो मेनली हॉस्पिटल्स में अप्लाई किए जाते हैं, ठीक है, हॉस्पिटल्स के लिए होते हैं। Hospital emergency codes are used in hospital world wide to alert staff to various emergencies. यानी कि बहुत तरह की इमरजेंसी कंडीशन, आपातकालीन सिचुएशन जो आती हैं हॉस्पिटल्स में, तो उसके लिए क्या होता है कि एक कलर कोड डिसाइड किया जाता है। यानी कि जैसे code blue, code pink, code yellow, तो इसके जो ये कोड है हमारे, इसके थ्रू हम लोग क्या है स्टाफ को अलर्ट करते हैं, ठीक है। अगर ऐसे चिल्लाने लगे हैं कि हॉस्पिटल में आग लग गया, हॉस्पिटल में आतंकवादी आ गए, हॉस्पिटल में जो है ये पेशेंट गायब हो गया है, तो सब कितने पैनिक हो जाएंगे, कितने परेशान हो जाएंगे। तो उन परेशानियों से बचाने के लिए, सबको जो है शांति से रखने के लिए और उस इमरजेंसी सिचुएशन को हैंडल करने के लिए कलर कोड डिसाइड किया गया है। उस कलर कोड के थ्रू जो है हम लोग जो टीम है, जो इमरजेंसी टीम है, उन्हें एक्टिवेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है इमरजेंसी codes मेनली किसके लिए होते हैं, तो स्टाफ को अलर्ट करने के लिए, और पूरे विश्व भर में इन कोड्स को माना जाता है। अब इसका महत्व देखें कि इमरजेंसी codes के उपयोग क्या हैं, यूज क्या है, क्यों आखिर इमरजेंसी codes को जो है अप्लाई किया गया है, लागू किया गया है। तो फर्स्ट है हमारा to convey essential information quickly, यानी स्टाफ तक बहुत ही आसानी से हम लोग बिना पूरा बात कहे हुए जो है बस एक कलर कोड यानी code blue अगर कह देंगे तो स्टाफ समझ जाएंगे कि कोई पेशेंट जो है वो लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन में है, यानी कि ऐसे कंडीशन में है जिसको अगर तुरंत ट्रीट नहीं किया गया तो उसकी मृत्यु हो सकती है, जैसे कि कार्डियक अरेस्ट आना, हार्ट अटैक वगैरह, ठीक है, रेस्पिरेटरी अरेस्ट आता है, तो इन सारे कंडीशन में जो है तुरंत पेशेंट को ट्रीट करना होता है। तो बहुत ही आसानी से जो है बहुत ही जल्दी स्टाफ को समझाने के लिए, अलर्ट करने के लिए हम लोग इमरजेंसी कोड्स का यूज करते हैं। और सेकंड हमारा है कि to prevent stress and panic among visitors to the patient, यानी कि ऐसा थोड़ी ना है कि हॉस्पिटल्स में बस डॉक्टर्स और जो स्टाफ है वही लोग होते हैं, वहाँ पे जो मरीज़ हैं उसके तीमारदार होते हैं, यानी पेशेंट के अटेंडेंट होते हैं, घर वाले होते हैं। अगर वो जानेंगे तो वो बहुत परेशान हो जाएंगे, डर जाएंगे। तो उन्हें परेशानी से बचाने के लिए वो पैनिक ना हो, स्ट्रेस में कोई ना आए, इसीलिए इमरजेंसी कोड्स बनाया गया है, जिसके थ्रू बस स्टाफ को अलर्ट करके और इमरजेंसी टीम को एक्टिवेट कर सकते हैं। लोग उन सारी इमरजेंसी कोड्स के बारे में जानते हैं। तो पहला हमारा सबसे इम्पॉर्टेंट है code blue, यानी कि नीला कोड जो हमारा है वो क्यों इस्तेमाल किया जाता है, इसका मतलब क्या है। तो a code blue is use to alert the code blue team, यानी इमरजेंसी टीम जो हमारी है, to an area where a person has had a cardiac और रेस्पिरेटरी अरेस्ट, यानी कि ऐसा पेशेंट जिसे कि कार्डियक अरेस्ट या रेस्पिरेटरी अरेस्ट आया है, तो उन पेशेंट्स को बचाने के लिए जो है हमारे हॉस्पिटल में अगर ऐसे पेशेंट को लेके आया गया है तो तुरंत ही इमरजेंसी टीम को एक्टिवेट किया जाता है code blue कह के, ठीक है। स्टाफ जो है तुरंत अलर्ट हो जाएंगे और तुरंत ही जो है अपने एक्शन को लेना शुरू कर देंगे, यानी कि जो भी प्रोसेसेज करने हैं। तो सबसे पहले तो कार्डियक अरेस्ट जिन पेशेंट को आया है उनको बेसिक लाइफ सपोर्ट प्रोवाइड करना होता है, यानी बी एल एस, ठीक है, जब तक इमरजेंसी टीम जो है अपना सेटअप तैयार ना कर ले। तो हमारा समझिए कि code blue का मतलब क्या होता है, तो कार्डियक अरेस्ट और रेस्पिरेटरी अरेस्ट, ठीक है, उन पेशेंट्स को क्या करना, ट्रीट करना। इसके बाद हमारा नेक्स्ट है कोड रेड, यानी कि लाल कलर का जो कोड है वो किस लिए इस्तेमाल किया गया है। A code red shall be activated in case of fire, fire flames, smoke and unusual heat, यानी कि अगर कभी हॉस्पिटल्स में आग वगैरह लग गई किसी कारण से तो डायरेक्टली थोड़ी ना चिल्लाएंगे कि आग लग गया, आग लग गया। वैसे जो पेशेंट हैं और जो उनके साथ में घर वाले हैं तो वो सारे जो हैं बहुत परेशान हो जाएंगे। तो इसीलिए एक कोड है यहाँ पे, कोड रेड। तो रेड कलर से डिनोट करते हुए हम लोग जो भी इमरजेंसी टीम है, जो भी फायर टीम है, उन्हें एक्टिवेट करेंगे, ठीक है। तो जब भी आग वगैरह लग जाता है तो मेनली ये फायर वाले सिचुएशन के टाइम स्टाफ को अलर्ट करने के लिए हम लोग कोड रेड कोड का इस्तेमाल करते हैं। अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट है कोड येलो, यानी येलो कलर यानी पीला कलर का जो कोड है वो मेनली किस सिचुएशन के लिए करते हैं, तो used in case of suspected और actual disaster, used in case of missing patient, it is a internal emergency. यानी कोड येलो जो होता है वो एक तरह का इंटरनल इमरजेंसी वाला कंडीशन है, यानी कि मान के चलिए हॉस्पिटल में हमारा जो पेशेंट है वो क्या हो गया, गुम हो गया, यानी कि कोई उसे किडनैप कर लिया या फिर हॉस्पिटल से गायब कर दिया, या फिर कोई आतंक, मान के चलिए कोई क्रिमिनल है, ठीक है, फिर कोई भी पेशेंट है जो हॉस्पिटल से भाग गया किसी भी कारणवश, अगर वो हॉस्पिटल से गायब हो जाता है तो वो हमारा मिसिंग केस है, ठीक है। तो इस केस में कोड येलो का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो कोड येलो जो है वो मेनली मिसिंग पेशेंट को इंडिकेट करने के लिए है। अब हमारे इसके बाद जो नेक्स्ट है वो है कोड ऑरेंज, यानी कि संतरे कलर का जो केसरिया कलर का हमारा कोड है वो किस लिए इस्तेमाल होता है, तो used in case of hazardous materials spillage, example mercury spillage, acid, formaldehyde, gasoline, बहुत तरह के ऐसे सब्सटेंस हैं जो कि अगर स्पिल हो जाते हैं, यानी कि अचानक से मान के चलिए मरकरी जो है, मरकरी का थर्मोमीटर ही है, अगर वो टूट गया और पूरा मरकरी जो है नीचे फैल गया तो उस कंडीशन में क्या करेंगे, तो वो कोड ऑरेंज जो हमारा टीम है, ठीक है, यानी कि जो हजार्डस टीम है उसे एक्टिवेट करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये भी एक तरह का इमरजेंसी सिचुएशन है, क्योंकि मरकरी बहुत ज़्यादा ही हार्मफुल होता है और जो फॉर्मल्डिहाइड अगर वो फैल गया तो इस कंडीशन में बहुत ज़्यादा ही फॉर्मल्डिहाइड आपके स्किन में एलर्जी कर सकता है, आँख नाक सब में बहुत ज़्यादा ही लगने लगता है, ठीक है। तो ये सब अगर फैल जाता है हॉस्पिटल में, कभी भी किसी सिचुएशन में गिर गया है, फिर किसी कारण स्पिलेज हो गया, फैल गया, तो उस कंडीशन में कोड ऑरेंज जो ये हमारा है कोड, उसे हम लोग इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, और जो इमरजेंसी टीम है उसे एक्टिवेट करते हैं। अब हमारा नेक्स्ट है code pink, ठीक है। तो code pink जो हमारा गुलाबी कलर का जो कोड है, ठीक है, वो मेनली जो है वो कब इस्तेमाल करते हैं, तो used in case paediatric emergency, यानी बच्चों वाले केस में, यानी कि मान के चलिए कभी कोई बच्चा एन आई सी यू का है या फिर पी आई सी यू का है, ठीक है, यानी paediatric intensive care unit, neonatal intensive care unit, यानी यहाँ के जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, ठीक है, यानी नियोनेटल बहुत छोटा है, पीडियाट्रिक वाले भी बहुत छोटे होते हैं, तो उन सारे बच्चों के अगर इमरजेंसी केस होते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, वो बच्चे अगर मिसिंग हो गए या फिर कुछ उन्हें बहुत ज़्यादा सीरियस हो गया, या फिर बच्चे से रिलेटेड कार्डियक अरेस्ट वगैरह कुछ भी ऐसी सिचुएशन आती है, कार्डियक अरेस्ट इसमें नहीं होगा, मतलब बच्चों से रिलेटेड कोई भी इमरजेंसी कंडीशन अगर होता है तो उसके लिए हम लोग code pink करके इंडिकेट करते हैं, ठीक है, बच्चों के केस में code pink, ठीक है, ये इमरजेंसी टीम को एक्टिवेट करता है। code pink कहेंगे तो जो बच्चों वाले टीम है, इमरजेंसी टीम है, वो एक्टिवेट होंगे। इसके बाद हमारा नेक्स्ट है कोड ब्लैक, यानी ब्लैक कलर से आपको समझ में आ रहा होगा बॉम्ब, यानी कि जो बहुत ज़्यादा ही किस बहुत डरावने सिचुएशन से रिलेट करता हो, यानी कि used in case of bomb threat, यानी हो सकता है कभी कभी जो होते हैं इतने बदमाश कोई आतंकवादी होते हैं, अपराधी होते हैं कि वो जो है ऐसी जगह पे विस्फोट करेंगे, ऐसी जगह पे बॉम्ब वगैरह रखते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा ही क्राउड हो, यानी हॉस्पिटल, मॉल वगैरह कहीं ऐसे जगह पे जहाँ बहुत ज़्यादा ही नुकसान हो और वो जो है मेंटली जो है सरकार को टॉर्चर कर सके, ठीक है। तो अगर हॉस्पिटल में अगर कोई बॉम्ब रखता है तो बहुत ही अजीब सा सिचुएशन है, ठीक है। तो अगर बॉम्ब का कोई कंडीशन ऐसा आता है कि बहुत ज़्यादा ही आतंकवादी घुस गए या फिर बॉम्ब वगैरह रख दिए, तो उस कंडीशन में कोड ब्लैक यानी कि जो ब्लैक टीम इमरजेंसी टीम होते हैं वो एक्टिवेट करते हैं, सिक्योरिटी वगैरह एक्टिवेट होती है, ठीक है।
इसके बाद हमारा नेक्स्ट है कोड ग्रीन, यानी कोड ग्रीन जो होता है मेनली कोड ऑरेंज या फिर किसी भी इमरजेंसी सिचुएशन के बाद में एक्टिवेट होता है। मान के चले कि हॉस्पिटल में आतंकवादी आ गए हैं, बहुत ज़्यादा ही डेंजरस कंडीशन है, बम वगैरह है या फिर कोई भी हजारडस स्पिल हो गया है, जैसे ऑरेंज वाले में था कि वहाँ पे जो मरकरी स्पिल, मरकरी गिर गया, फॉर्मल्डिहाइड गिर गया, तो उस कंडीशन में तो मान चलिए कोई भी इमरजेंसी कंडीशन हॉस्पिटल में आता है तो वहाँ से सभी को उस डेंजरस यानी उस ख़तरनाक जगह से सेफ़ प्लेस पे ले जाना, यानी वहाँ से भागना। जो ख़तरनाक जगह यानी हॉस्पिटल में ख़तरा है तो वहाँ से सेफ़ जगह पे जब सभी लोग चले जाते हैं, यानी वहाँ से जब भागते हैं जाते हैं, उन्हें ले जाएँ या फिर भागें या फिर कैसे भी, बस वहाँ से चले जाना सेफ़ प्लेस पे, तो वो हमारा इवैक्यूएशन है, ठीक है। यानी कोड ग्रीन, यानी ग्रीन मतलब जब सही सिचुएशन होगा, ठीक है, यानी इमरजेंसी जहाँ पे सिचुएशन है, जहाँ बहुत ज़्यादा खतरा है, तो वहाँ से सेफ़ जगह, सुरक्षित जगह जब भाग जाएंगे, सब लोग चले जाएंगे, ठीक है, तो वो हमारा कोड ग्रीन के केस में होता है, ठीक है। यानी कि कोड ग्रीन जो है, अगर कोड ग्रीन इंडिकेट किया जा रहा है तो इस कंडीशन में सभी को उस खतरे वाले जगह से सेफ़ प्लेस पे चले जाना है। इसके बाद हमारा जो पर्पल कलर का कोड होता है, यानी कोड पर्पल जो होता है, वो मेनली ऐसे सिचुएशन के लिए होता है जबकि कोई बहुत ज़्यादा ही अगर गन वगैरह लेकर आ गए, धमकी दे रहे हैं, कोई शूट वगैरह कर देंगे, तुरंत गोली मार देंगे, ऐसी कंडीशन में बहुत ज़्यादा, जैसे कोई नहीं बदमाश होते हैं या फिर आतंकवादी हो सकते हैं, कोई बदमाश है, या फिर कभी होता है कि किसी पेशेंट का अगर डेथ हो गया, कोई पेशेंट मरीज़ जो है मर जाते हैं, डॉक्टर बचा नहीं पाते हैं, तो उनके जो घर वाले हैं, जो तीमारदार हैं, वो डॉक्टर पे बहुत गुस्सा हो जाते हैं, उन्हें मारने पीटने वाली सिचुएशन में आ जाते हैं, गोली वगैरह निकाल लेते हैं, बंदूक वगैरह, तो उस कंडीशन में जो है कोड पर्पल यानी सिक्योरिटी टीम को एक्टिवेट किया जाता है, ठीक है, यानी कि कोड पर्पल टीम को, ठीक है। तो मेनली कोड पर्पल क्यों है, जब कोई भी ऐसे सिचुएशन आती है तब, ठीक। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट है, हम लोग मेनली जानते हैं ये सारे कोड के बारे में जान गए, इनका यूज़ जान गए, आखिर क्यों ये सारे इमरजेंसी codes जो हैं वो बनाए गए हैं। मेनली अब हम जानेंगे इसे एक्टिवेट क्या करेंगे। अचानक थोड़ी ना code red, code blue, code black चिल्लाएंगे, नहीं, ऐसा नहीं कर सकते हम लोग। यानी इसे एक सीक्वेंस है, ठीक है, इसे एक्टिवेट करने का। यानी कभी भी हम एक्टिवेट करते हैं तो अलर्ट कैटेगरी डिसाइड होना चाहिए कि फायर अलर्ट है या फिर आपका सिक्योरिटी अलर्ट है, कार्डियक अलर्ट है, किस तरह का अलर्ट है, ठीक है। स्पेसिफिक कोड डिस्क्रिप्शन यानी कोड होना चाहिए, code blue, code red, code green, code orange, इस तरह से। फिर लोकेशन यानी किस रूम से हैं वो टीम, वहाँ पे आपको जो है लोकेट करना है। और एक्टिवेट कैसे करना है उसे बोलने का तरीका ये है कि fire alert code red room number one five three, fire alert code red room number one five three, fire alert code red room number one five three, यानी कि इस तरह से एक्टिवेशन करना है, अनाउंस करना है, ठीक है।
यानी कि इस तरह से बोलना है और इस तरह से कोड में जैसे फायर अलर्ट जो है अलर्ट कैटेगरी है, कोड रेड यानी कि स्पेसिफिक कोड है, रूम नंबर 153 यानी लोकेशन है। तो इस तरह से तीन बार बोलेंगे और इस तरह से एक्टिवेट करेंगे, ठीक है। जैसे fire alert code red room number five one five three ऐसे करके हम एक्टिवेट करेंगे, ठीक है। इस तरह से एक्शन में आएंगे वो सारी इमरजेंसी टीम। अब हमने एक्टिवेट तो कर दिया, लेकिन जब वो इमरजेंसी सिचुएशन हैंडल आ जाएगी, नॉर्मल हो जाएगी, हैंडल हो जाएगी, ठीक है, उसके बाद उसे टर्मिनेशन में यानी टर्मिनेट कैसे करेंगे, रोकेंगे कैसे, तो जैसे हमने एक्टिवेट किया था उसी तरह से इसे टर्मिनेट भी करना है, ठीक है। Fire alert code red room number 153 clear, fire alert code red room number 153 clear, fire alert code red room number 153 clear, इस तरह से कह के जो है इसे टर्मिनेट करना है, रोकना है। तो I hope ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होगी। तो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। जो भी इमरजेंसी कलर कोड्स जो भी थे हमारे हॉस्पिटल के इमरजेंसी कोड्स जो थे उसके बारे में हम लोगों ने डिस्कशन किया कि आखिर वे होते क्या हैं, कितने तरह के होते हैं, उन सब का मतलब क्या है, उसे एक्टिवेट कैसे करते हैं, रोकते कैसे हैं, टर्मिनेशन उसका कैसे होता है। तो I hope ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होगी। तो वीडियो को पढ़ें अच्छे से, देखें पूरा शुरू से अंत तक। तो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, आपके लिए हेल्पफुल हो, तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें ताकि दूसरों को भी हेल्प मिले। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको जो सारी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स मिलती रहें। And thank you for watching my video. Bye bye, take care, अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। और अब कल मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में।